हेलो दोस्त, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel G S G K educational point में। कल जैसे हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे सौर मंडल के जो पृथ्वी का, हमारे जो पृथ्वी है उसके वायुमंडल के बारे में, वायुमंडल के अलग अलग भागों के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त किए थे। तो <clears throat> काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो था वो वाला, चूँकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन उससे भी पूछे जाते हैं रिलेटेड एग्जाम से। आज हम लोग पढ़ेंगे जो हमारा सौर परिवार है। सौर परिवार मतलब सूर्य और जो भी ग्रहों का मिलाकर या उल्का पिंड, क्षुद्र ग्रह जितने भी पाए जाते हैं उन सबसे मिला, सबको मिला के सौर परिवार कहा जाता है। उस सौर परिवार के सभी ग्रहों के बारे में पढ़ेंगे, जहाँ तक चला जाएगा वहाँ तक, मतलब जहाँ तक ये वीडियो जाएगा वहाँ तक पढ़ेंगे हम लोग। फिर इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में भी हम लोग देख लेंगे, यानी जहाँ तक पूरा हो जाए, क्योंकि हम लोग इसी क्रम में आगे तक पढ़ते चलेंगे। जैसे ग्रह, ग्रह के बाद पूरा पृथ्वी के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद से पृथ्वी की आंतरिक संरचना, उसकी भौगोलिक दशाएँ, चट्टान, और चट्टान के बाद से उसमें पर्वत, पठार, नदियाँ और भारत, विश्व का भौगोलिक रूप, विश्व के महाद्वीप, महासागर और भारत का भौगोलिक रूप। भारत का भौगोलिक रूप का मतलब भारतीय जो स्थलीय रूप है या भौगोलिक पॉलिटिकल रूप है वो देखेंगे। नदियाँ कहाँ है, पठारी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र या हिमालयी क्षेत्र का क्या है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। इसके बारे में टॉपिक वाइज हम लोग देखेंगे। और ठीक इसी क्रम में चलते हुए महाद्वीपों को पढ़ते हुए फिर आगे भौगोलिक जो करंट से थोड़ा सा जुड़ता हुआ मिलता हुआ मिलता है उसको पढ़ते हुए भूगोल को, भूगोल वाले टॉपिक्स को ख़त्म करेंगे। तो चलते हैं वीडियो में आज। देखिए सौर मंडल, पहले सौर परिवार के बारे में हम लोग देख रहे हैं। सौर परिवार होता क्या है, सौर परिवार किसे कहते हैं? तो सूर्य, जो चूँकि सूर्य एक तारा है, सबको पता है, सूर्य के बारे में भी एक वीडियो आएगा, उसको हम लोग विस्तृत रूप से देखेंगे। तो सौर परिवार किसे कहते हैं? तो सौर, जो सौर मतलब सूर्य जो है, सौर परिवार का मतलब सूर्य सहित और जितने ग्रह हैं, मतलब सूर्य के साथ ग्रह, उपग्रह, सूर्य के साथ जो भी है ग्रह, क्षुद्र ग्रह, उल्का पिंडे या अन्य आकाशीय पिंडे जो सूर्य के चारों ओर स्थित होती हैं अथवा पाई जाती हैं, उनको संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? सौर परिवार कहा जाता है, सौर मंडल कहा जाता है। सौर मंडल में हम लोग ग्रहों को देखें तो ग्रहों को मान्यता देने वाला एक संस्था है जिसका नाम है आई ए यू। आई ए यू का मतलब होता है I for international, A for astronomical और you for union. 2006 में जिसकी स्थापना हुई थी। आई ए यू जो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ। इसका हिंदी अगर हम देखें तो होगा अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ। इसकी स्थापना 2006 में हुई थी। चूँकि टोटल ग्रहों की संख्या अगर देखें तो ग्रहों की संख्या टोटल पहले 2006 से 9 मान्यता थी कि 9 ग्रह हैं, लेकिन प्लूटो जो था, जो यम था, यम ग्रह था, उसको 2006 में इसी आईएयू के द्वारा 2006 में प्लूटो को ग्रहों की श्रेणी से निकाल दिया गया, ग्रह से बाहर कर दिया। क्यों बाहर कर दिया गया? क्योंकि वह ग्रहों का जो पॉइंट्स होता है, जो तथ्य होता है, उसको पूरा नहीं कर सकता था, या फिर से जो ग्रह का अपना क्लास होता है वह अपने क्लास में घूमते रहते हैं ग्रह। लेकिन यह जो प्लूटो था, जो यम था, जो वरुण के सबसे बाद में था, वरुण से बाद में आता था, वह अपने क्लास में भ्रमण करते करते या अपने क्लास में परिक्रमण करते करते किसी दूसरे ग्रह के क्लास में भी चला जा रहा था, यानी वरुण के क्लास में भी चला जा रहा था, कक्षा में चला जा रहा था, जिसके कारण उसको क्षुद्र ग्रह की श्रेणी में डाल दिया गया। मतलब ग्रहों की श्रेणी से निकाल के उसको क्षुद्र ग्रह की श्रेणी में डाल दिया गया। अभी फिलहाल में क्षुद्र ग्रहों की संख्या जो है, मुख्य रूप से जो जानकारी है उसके अनुसार एक प्लूटो जो यम है उसको वह वह भी क्षुद्र ग्रह है, फिर एक चेरान है, यह भी क्षुद्र ग्रह है, फिर एक सेरस है, सेरस यह भी जो है क्षुद्र ग्रह है, और एक है 2003 यूबी 313। ये सभी जो चारों हैं ये क्षुद्र ग्रह हैं। मतलब क्षुद्र ग्रह का मतलब होता है उसका कोई अपना क्लास नहीं होता है, वो किसी दूसरे सैटेलाइट, दूसरा जो दूसरा जो स्ट्रॉम होता है, जो ग्रह होता है, उसमें भी जाके वो परिक्रमण कर लेता है, अपने क्लास में भी आ जाता है, उसका कोई निश्चित क्लास नहीं होता है, इसलिए ये क्षुद्र ग्रह में जाया जाता है, इसको माना जाता है। अब ग्रहों को अगर हम देखें ध्यान से तो ग्रहों को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है। इस तरह से हम कुल ग्रहों को अगर देखें तो कुल ग्रहों को मुख्य रूप से आठ ग्रह हैं। कुल कुल आठ ग्रह कौन कौन से हैं? तो वह आठों ग्रहों को दो भागों में बांटा गया है। पहला पार्थिव अथवा आंतरिक ग्रह और दूसरा बृहस्पति अथवा बाह्य ग्रह। मतलब पार्थिव ग्रह किसे कहते हैं अथवा बृहस्पति और बाह्य ग्रह किसे कहा जाता है? तो पार्थिव ग्रह का मतलब वह ग्रह होता है क्योंकि ये पृथ्वी के सदृश होते हैं, बिल्कुल पृथ्वी के सदृश दिखाई देते हैं, इसलिए इनको पार्थिव ग्रह अथवा आंतरिक ग्रह कहा जाता है। जैसे पार्थिव ग्रह में कौन कौन से ग्रह आते हैं? बुध आता है, शुक्र आता है, पृथ्वी आता है, मंगल आता है। जैसे अगर यह हमारा अगर सौर परिवार हो तो इसमें पार्थिव ग्रह कौन कौन होगा? बुध होगा, शुक्र होगा, पृथ्वी होगी, और कौन सा होगा? तो और होगा मंगल। अर्थात चार ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, इनको पार्थिव अथवा आंतरिक ग्रह कहा जाता है, क्योंकि यह पृथ्वी के सदृश होते हैं, मतलब पृथ्वी के तरह ही दिखाई देते हैं, बिल्कुल उसी के तरह, इसलिए। और दूसरा जो पार्ट है जिसको बृहस्पति अथवा बाह्य ग्रह कहते हैं, वह क्या है? तो वैसे ग्रह बृहस्पति के सदृश या बाहरी कक्षाओं में है, सौर परिवार के बाहरी क्लास में है, इसलिए इसको बाह्य ग्रह भी कहा जाता है। जैसे कौन कौन से उसमें ग्रह आते हैं तो चार ठो उसमें भी आते हैं, यानी बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। मतलब बाह्य ग्रह में देखा जाए तो बाह्य ग्रह चार है।
बृहस्पति है, शनि है, अरुण है और वरुण है। और आंतरिक अथवा पार्थिव ग्रह जो है वो भी चार है। कौन? बुध है, बुध के बाद फिर शुक्र है, शुक्र के बाद फिर पृथ्वी है और पृथ्वी के बाद मंगल है। ये चार ग्रह पार्थिव अथवा आंतरिक ग्रह है और जो अन्य जो है वो चार जो है बृहस्पति और बाह्य ग्रह। इस तरह से कुल ग्रहों की संख्या इस समय कुल ग्रहों की संख्या कितनी है? तो कुल ग्रहों की संख्या जो है वह आठ है। अब अब इसमें देखें सौर परिवार से मतलब सूर्य से दूरी के आधार पर अगर देखें कौन कौन से ग्रह कब कब कैसे कैसे हैं, यानी सूर्य से किस ग्रह की दूरी सबसे नज़दीक है, किस ग्रह की दूरी सबसे ज़्यादा है, अथवा पृथ्वी की दूरी कितने नंबर पे आती है, इसको अगर देखें तो इसको हम इस चित्र के द्वारा देख सकते हैं कि सूर्य से सर्वाधिक नज़दीक बुध है, उसके बाद से शुक्र है, उसके बाद से पृथ्वी है, उसके बाद से मंगल है, उसके बाद से बृहस्पति है, उसके बाद से शनि है, उसके बाद से अरुण है और सबसे लास्ट में जो है वह वरुण है। मतलब सूर्य से बढ़ते दूरी के आधार पर जो आठों ग्रह हैं वह इस प्रकार होंगे। सूर्य के सबसे नज़दीक अथवा सूर्य के सबसे निकट जो ग्रह होगा वह होगा बुध, दूसरे नंबर पर शुक्र, तीसरे नंबर पर हमारी पृथ्वी, चौथे नंबर पर मंगल और पांचवें पर बृहस्पति, छठवें नंबर पर शनि, सातवें नंबर पर अरुण और आठवें नंबर पर वरुण ग्रह। ऐसे आठ ग्रह सूर्य से दूरी के आधार पर है, डिस्टेंस से, मतलब सूर्य के पास कौन है, सूर्य से सबसे दूर कौन है। तो इस तरह से सबसे पास जो है सूर्य के वह बुध है और सूर्य से सबसे जो दूर ग्रह है वह वरुण है। वरुण ग्रह सूर्य से सबसे दूर है और जो बुध ग्रह है वह सूर्य के सबसे पास में है, निकटवर्ती है, निकट है। अब इससे एक और अनुमान और आप लगा सकते हैं कि चूंकि जब पास में होगा तो इसका क्लास और छोटा होगा तो यह इसका परिक्रमण काल और तेज होगा, मतलब परिक्रमण काल यह सबसे पहले परिक्रमण कर लेता होगा, यानी सूर्य का परिक्रमा सबसे पहले कर रहा होगा, यानी सब चारों ओर से सबसे पहले यही ग्रह घूम रहा होगा। सबसे लास्ट में जो घूम रहा होगा वह वरुण होगा, क्योंकि उसका क्लास बहुत बड़ा है, उसका क्लास बड़ा है इसलिए उसका परिक्रमण काल ज़्यादा होता है वरुण का, और सबसे कम परिक्रमण काल जो होता है वह बुध का होता है, क्योंकि इसका क्लास बिल्कुल सूर्य के पास है और छोटा है, इसलिए सबसे पहले यह सूर्य की परिक्रमा कर लेता है, आसानी से कर लेता है। और आकार में देखा जाए कि आकार में, आकार मतलब इसका आकार कैसा है, किसका आकार सबसे बड़ा है, किसका आकार छो-, सबसे छोटा है, तो आकार में सबसे बड़ा आकार है तो वह है बृहस्पति का, बृहस्पति ग्रह का सब आकार सबसे बड़ा और बुध ग्रह का आकार सबसे छोटा है। अब आकारों का अगर श्रृंखला देखें अगर आकारों का श्रृंखला देखें घटते क्रम में, घटते क्रम में, घटते क्रम का मतलब होता है सबसे बड़ा पहले, उसके बाद से सबसे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, लास्ट में सबसे छोटा। तो घटते क्रम में अगर आकार में हम देखें तो सबसे बड़ा आकार जो होता है वह बृहस्पति होता है, यानी सबसे बड़ा आकार का ग्रह है तो बृहस्पति है। सबसे छोटा आकार का जो ग्रह है वो बुध है। अब आकार में नंबरिंग अगर हम करते चले तो वैसे देखेंगे बृहस्पति सबसे बड़ा आकार में ग्रह है, दूसरे नंबर पे कौन है तो शनि है। यानी आकार में बड़ा शनि जो है कितने नंबर पे आता है, दो नंबर पे आता है। तीसरे नंबर पे बड़ा कौन है, अरुण है। चौथे नंबर पे बड़ा कौन है जो है वह वरुण है। मतलब सबसे बड़ा बृहस्पति है, उससे छोटा शनि है, उससे छोटा अरुण है, उससे छोटा वरुण है, उससे छोटा जो है अरुण, वरुण के बाद जो छोटा है वह हमारा पृथ्वी है, और पृथ्वी से छोटा जो है शुक्र है, शुक्र से छोटा मंगल है, और मंगल से छोटा सबसे छोटा बुध है। इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि आकारों के अगर आकार पॉइंट करके देखें कि आकार में सबसे बड़ा आकार किसका है और सबसे छोटा आकार किसका है, तो सबसे बड़ा आकार जो होगा बृहस्पति ग्रह का होगा, और सबसे छोटा जो ग्रह हो, आकार ग्रहों में आकार होगा वह बुध का होगा। अब नंबरिंग में अगर देखा जाए, हो सकता है इसमें से बृहस्पति गायब कर दे, हो सकता है अगर आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे तो बृहस्पति गायब कर दे, चार ऑप्शन दे दे। जैसे चार ऑप्शन में दे देने, देने का मतलब यह से दे दे कि शनि है, अरुण है, बुध है और पृथ्वी है, ऐसे चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है। और तब पूछे आपसे कि निम्न में से सबसे बड़ा ग्रह है, तो अगर आप पॉइंट केवल रटे हुए हैं कि बृहस्पति सबसे बड़ा है, बृहस्पति सबसे बड़ा है, तब तो यह क्वेश्चन आपसे छूट जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जब बृहस्पति इस ऑप्शन में नहीं है तो दूसरे नंबर पे कौन आता है, शनि आता है। इसका मतलब शनि है, लेकिन सबसे बड़ा आकार में बृहस्पति है। दूसरे नंबर पर यानी बृहस्पति से छोटा शनि है, उससे छोटा अरुण है, उससे छोटा वरुण है, उससे छोटा हमारी पृथ्वी है, उससे छोटा शुक्र है, उससे छोटा मंगल है, और सबसे छोटा जो है वह बुध है। आकार की दृष्टि से अगर देखा जाए तब। दूसरा चीज परिक्रमण के, अब इसका परिक्रमण अगर देखा जाए, परिक्रमण काल का मतलब होता है कि सूर्य के चारों ओर घूमना। जैसे हमारी पृथ्वी तीन सौ पैंसठ या तीन सौ छियासठ दिन में सूर्य का एक चक्कर पूरा करती है, तो एक चक्कर जो सूर्य का पूरा करती है दीर्घवृत्ताकार कक्ष में, वह परिक्रमण काल होता है, वह घूर्णन काल नहीं होता है, वो परिक्रमण काल होता है। घूर्णन काल को परिभ्रमण काल कहते हैं। घूर्णन काल का मतलब जो, जैसे ये मान लीजिए ये मार्कर है, तो एक ही जगह पर जो ये घूमता है, एक ही जगह, जैसे ये मान लीजिए इसका टिप्स यहाँ पे है, अब ये घूमते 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 फिर से ये आगे आ गया, तो इसका परिभ्रमण काल कहलाएगा या यह कहलाएगा घूर्णन काल। लेकिन यह घूमते हुए घूमते हुए चारों ओर चारों ओर, कोई बीच में यहाँ पे कोई तारा है, इसको घूमते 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 यहाँ आ रहा है, तो यह कहलाएगा परिक्रमण काल, उसको परिक्रमण काल कहेंगे। और जो अपने जगह पे, अपने धुरी पे, अपने अक्ष पे घूमेगा, धुरी कहे अक्ष कहे अथवा परिक्रमण, परिभ्रमण काल कहे अथवा घूर्णन गति कहे, ये चारों का मतलब एक ही होता है। परिभ्रमण, अक्ष, धुरी अथवा घूर्णन, इन चारों का मतलब एक ही होता है कि एक ही जगह पे पूरा 360 डिग्री घूम जाना, वह घूर्णन होता है। और परिक्रमण का मतलब होता है पूरा इसके चारों ओर घूमना, वो परिक्रमण कहलाता है। तो परिक्रमण अब इसमें तो रटने की जरूरत ही नहीं है। जो सूर्य से सबसे नज़दीक होगा लाजमी है कि सबसे पहले घूमता होगा, जो सूर्य से सबसे दूर में होगा लाजमी है कि सबसे ज़्यादा समय लगता होगा परिक्रमण करने में। इसका मतलब ये हुआ कि परिक्रमण सूर्य का सबसे पहले कौन कर लेता होगा, तो बुध कर लेता होगा, क्योंकि इसका क्लास सबसे नज़दीक है, सूर्य के निकट है। दूसरे नंबर पर कौन करता होगा, शुक्र करता होगा। तीसरे नंबर पे हमारी पृथ्वी करती होगी, चौथे नंबर पे मंगल करता होगा, पांचवें नंबर पर बृहस्पति करता होगा, छठवें नंबर पे शनि करता होगा, सातवें पे अरुण करता होगा और आठवें पे वरुण करता होगा। इस तरह से यानी परिक्रमण काल अगर देखा जाए तो परिक्रमण काल में सबसे अधिक परिक्रमण काल जो होता है वह वरुण का होता है और सबसे कम दिन का परिक्रमण काल जो होता है वह बुध का होता है। माने सबसे जल्दी तेजी से परिक्रमण काल जो होता है, मन तेजी से एक चक्कर पूरा कर लेता है, वह जो होता है बुध का होता है। उसके बाद से परिभ्रमण, परिभ्रमण जैसे अभी मैं पहले बताया हूँ, ये परिभ्रमण का मतलब होता है धुरी या अपने अक्ष पे घूमना, अपने अक्ष पे, अपने केंद्र जो एक्सिस है उस पे घूमना, वह परिभ्रमण कहलाता है। तो परिभ्रमण सबसे तेज अपने धुरी पर कौन घूमता है, तो सबसे तेज अपने धुरी पर घूमने वाला ग्रह कौन होगा, जो बड़ा होगा वही होगा। तो बड़ा कौन है, बड़ा बृहस्पति है। यानी सबसे तेज अपने धुरी पर जो घूमता है वो कौन सा ग्रह है, बृहस्पति है। यानी बृहस्पति ग्रह अपने धुरी पर सबसे तेजी से घूमता है, इसलिए उसका परिभ्रमण काल अथवा घूर्णन गति अथवा अपने अक्ष पर घूमने की गति अथवा अपने धुरी पर घूमने की गति सबसे तेज जो होती है वह होती है किसका, बृहस्पति ग्रह का, क्योंकि वो सबसे फास्ट चलता है, बहुत तेज घूमता है। उसके बाद से बृहस्पति के बाद अगर देखें तो शनि का दूसरे नंबर पे शनि होता है परिभ्रमण परिभ्रमण काल, तीसरे नंबर पे वरुण, चौथे नंबर पे अरुण, पांचवें नंबर पर परिभ्रमण माने अपने अक्ष पर घूमने घूमती है पृथ्वी, लगभग लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर घूमती है, तभी दिन और रात होता है। उसके बाद से पृथ्वी, पृथ्वी के बाद मंगल, मंगल के बाद बुध, बुध के बाद शुक्र। यानी परिभ्रमण काल या अपने धुरी पर घूमने की गति सबसे तेज जो होती है वह होती है किसमें, बृहस्पति में, और सबसे कम जो होती है वह होती है शुक्र में, परिभ्रमण काल में शुक्र में होती है। ये चीज़ें थी ग्रहों से संबंधित। अब हम देखें सबसे जो निकटवर्ती ग्रह हैं जिन्हें पार्थिव अथवा आंतरिक ग्रह कहा जाता है, उसमें एक एक करके अगर हम देखें देख सकते हैं बुध जो है बुध वह कहाँ है? सूर्य के बिल्कुल निकट है। तो सूर्य के बिल्कुल निकट होगा तो एक चीज़ तो आप अनुमान लगा ही सकते हैं कि सूर्य के निकट जब होगा तो उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता होगा, मतलब ताप उस पर बहुत ज़्यादा पड़ता होगा, सूर्य का प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ता होगा। क्यों? क्योंकि सूर्य के पास में है, इसलिए इस पे सूर्य के ताप का प्रभाव ज़्यादा पड़ता है। यह सूर्य निकलने के दो घंटे पहले ही दिखाई देने लगता है। सूर्य निकलता है उसके दो घंटे पहले ही दिखाई देने लगता है। कौन सा ग्रह है? वह है बुध ग्रह, मरकरी कहा जाता है। आकार में सबसे छोटा ग्रह है, आकार में सबसे छोटा ग्रह है जो बुध है, जिसको मरकरी कहा जाता है। इसके पास उपग्रहों की संख्या यानी प्राकृतिक, देखो देखिए जो ग्रह उपग्रह होते हैं, जो सैटेलाइट्स होते हैं उपग्रह, वो दो तरह के होते हैं। एक प्राकृतिक उपग्रह होते हैं और एक जो होता है वह मानव निर्मित अथवा कृत्रिम होता है। तो प्राकृतिक जो नेचुरल होता है वो पहले से उससे जुड़ा होता है, और जो मानव निर्मित होता है, जो यहाँ से पृथ्वी से जैसे हमारे वहाँ लॉन्च, अपने वहाँ लॉन्च किया जाता है या अन्य विश्व में अमेरिका या नासा जैसे लॉन्च करता है, तो वो जो सैटेलाइट्स जाते हैं वो मानव निर्मित अथवा कृत्रिम होते हैं, जो किसी वाहनों पी एस एल वी अथवा जी एस एल वी द्वारा जाते हैं, वो मानव निर्मित होते हैं, जैसे अपने वहाँ से जाते हैं। लेकिन जो पहले से ही मौजूद रहते हैं वह कृत्रिम होते हैं। तो यहाँ उपग्रहों की संख्या जो है जीरो है। कहाँ पे? बुध पे। ऐसे नहीं कि बुध पे, शुक्र पर भी अगर देखें तो शुक्र पे भी उपग्रहों की संख्या शून्य है। शुक्र में भी एको गो उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र में एको गो उपग्रह नहीं होता है। पृथ्वी के पास एक अपना उपग्रह है जिसका नाम चंद्रमा है, और मंगल का दो गो उपग्रह होता है। मंगल के पास दो गो उपग्रह। इस तरह से चारों को अगर देखें तो बुध के पास एक उपग्रह नहीं, शुक्र के पास एक उपग्रह नहीं, पृथ्वी के पास अपना एक उपग्रह जिसको चंद्रमा कहते हैं, मंगल के पास दो उपग्रह की संख्या होती है। इस तरह से देखें, और यह जो ग्रह है, जो बुध है, इसका चुंबकीय क्षेत्र इस पर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, बहुत ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र इसमें होता है, और इसका तापांतर जो होता है छः सौ डिग्री सेल्सियस होता है। तापांतर माने समझ रहे हैं, तापांतर मतलब क्या होता है? तापांतर का मतलब होता है कि दिन में टेम्परेचर बहुत हाई और रात में उतना ही टेम्परेचर लो, उसको तापांतर कहा जाता है। जैसे अपने वहाँ जो होता है मौसम, वो दिन में अगर तेईस डिग्री सेल्सियस होगा तो रात में बड़ा होगा तो सत्रह डिग्री सेल्सियस ऐसे होगा, मन तापांतर कम होता है। अभी राजस्थान वगैरह में चल जाइए, थार के रेगिस्तान में, वहाँ तापांतर अधिक होता है, मतलब दिन में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, जितना दिन गर्म होता है उतना ही रातें ठंडी होती हैं। ठीक बुध पर भी वही प्रोसेस होता है। दिन का जो वहाँ का टेम्परेचर होता है, जो बुध ग्रह है, उसका दिन का टेम्परेचर 427 डिग्री सेल्सियस होता है। अपने वहाँ गर्मी में 50 डिग्री सेल्सियस भी नहीं पहुँचता है, तो समझ समझिए क्या होता है। और वो 427 डिग्री सेल्सियस दिन का टेम्परेचर, रात का जो टेम्परेचर होता है माइनस में 173, एक सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस माइनस में जो होता है तापांतर बुध पे रात में होता है, और दिन में जो होता है तब जो ताप होता है वो चार सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस होता है। रात में जो ताप होता है माइनस एक सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होता है। यह बुध की बुध में खासियत पाई जाती है। आगे देखेंगे वीनस, शुक्र। शुक्र जो है सबसे चमकीला ग्रह है यह और सबसे गर्म ग्रह है। शुक्र जो है दूसरे नंबर पर जो आता है वो सबसे चमकीला ग्रह है और सबसे गर्म ग्रह है। एक बात और, बुध जो अपना परिक्रमण करता है, माने परिक्रमा करता है, किस दिशा से किस दिशा की ओर करता है, तो अंग्रेजी में पूछा जाए तो एंटी क्लॉकवाइज, मतलब हिंदी में वामावर्त। तो ये तीनों पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जामिनर जानता है कि आप रटे हुए हैं पश्चिम से पूरब, तो आपको ऑप्शन पश्चिम से पूरब, पूरब से पश्चिम देवे नहीं करेगा, दे देगा एंटी क्लॉकवाइज चाहे वामावर्त। अब आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये तो आज पढ़े ही नहीं आज तक। तो इसी को जो पश्चिम से पूरब घूर्णन होता है उसी को कहा जाता है एंटी क्लॉकवाइज अथवा वामावर्त। तो पश्चिम से पूरब की ओर, हालांकि सभी ग्रह जो हैं वो पश्चिम से पूरब की ओर ही गति करते हैं, परिक्रमण करते हैं, लेकिन मात्र दो ऐसे ग्रह हैं जैसे शुक्र और अरुण। शुक्र और अरुण, यही दो ऐसे ग्रह हैं जिनका जो सीधे सीधे पूरब से पश्चिम घूमते हैं, माने क्लॉकवाइज दक्षिणावर्त घूमते हैं, क्लॉकवाइज अर्थात दक्षिणावर्त घूमते हैं। बाकी जितने भी ग्रह हैं वह सब पश्चिम से पूरब घूमते हैं। सूर्य भी हम लोग देखे थे कि सूर्य परिक्रमा करता है दूध मेखला नामक जो एक मंदाकिनी है उसकी, तो वह पूरब से पश्चिम की ओर वो भी गति करता है सूर्य भी। लेकिन सूर्य एक तारा है तो वह किसके गति करता है, गैलेक्सीज का, मन मंदाकिनी का करता है। चलिए ठीक है, तो जो बुध ग्रह है उसका घूर्णन कैसा है, तो एंटी क्लॉकवाइज है, वामावर्त है या पश्चिम से पूर्व है। जबकि शुक्र जो ग्रह है इसका घूर्णन कैसे है, तो पूरब से पश्चिम है, क्लॉकवाइज है। यानी शुक्र का कैसा है, क्लॉकवाइज, माने पूरब से पश्चिम दिशा की ओर है शुक्र का। यह सबसे ज़्यादा गर्म ग्रह है और चमकीला भी है, इसीलिए इस ग्रह को सांझ का तारा अथवा भोर के तारा के नाम से भी जाना जाता है। यानी शुक्र ग्रह को शाम का तारा अथवा भोर का तारा के नाम से भी जाना जाता है। यह ज़्यादा चमकीला ग्रह होता है, ज़्यादा गर्म होता है। शाम के समय आपको पश्चिम दिशा में चमकीला जो तारा दिखाई देता है वह शुक्र होता है। सुबह के समय जो पूर्व दिशा में आपको दिखाई देता है चमकीला तारा, वह शुक्र ग्रह होता है, वो कोई तारा नहीं होता है। तो साँझ का तारा अथवा भोर के तारा के नाम से भी किसे किसे जाना जाता है? शुक्र ग्रह को ही जाना जाता है। इसकी गति किधर से किधर होती है? तो पूर्व से पश्चिम की ओर दक्षिणावर्त अर्थात क्लॉकवाइज होती है। इसको पृथ्वी की भगनी भी कहा जाता है। अब देखिए पृथ्वी का भगनी क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह देखने में इसके जिसको जब देखा जाता है तो एकदम पृथ्वी के सदृश दिखाई देती है, माने पृथ्वी के समान दिखाई देती है। तो पृथ्वी के समान दिखाई देती है, इसलिए इसको पृथ्वी का भगनी कहा जाता है। अच्छा, भगनी समझ रहे हैं ना? भगनी समझ रहे हैं ना किसे कहते हैं? भतीजी को भगनी कहते हैं। भगनी मतलब सिस्टर का जो चाइल्ड होता है उसको भगनी माने जो बच्ची होती है उसको बोला जाता है। ब्लड रिलेशन में एक दो वीडियो बना हुआ है, देख लेंगे, उसमें ब्लड रिलेशन में सारी चीज़ें हैं। आगे एग्जाम में जाओगे तो बहुत ज़्यादा ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो <clears throat> पृथ्वी की भगनी के नाम से भी जाना जाता है किसको? शुक्र ग्रह को। क्यों भगनी के नाम से क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये देखने में भी पृथ्वी के सदृश दिखाई देती है, इसलिए इसको पृथ्वी की भगनी। एक खासियत और, इसका जो वायुमंडल है, किसका वायुमंडल? शुक्र ग्रह का। शुक्र ग्रह का जो वायुमंडल है वह जानते हैं किसका बना होता है? H two S O four का बना होता है, सल्फ्यूरिक अम्ल का बना होता है। सल्फ्यूरिक अम्ल के बादल बने होते हैं इसमें। पूछा जाता है कौन ऐसा ग्रह है जिसके चारों ओर सल्फ्यूरिक अम्ल पाया जाता है? H two S O four पाया जाता है, तो शुक्र ग्रह होता है। और इसमें ही एक चीज़ यहाँ से कोरिलेट कर लें अगर विज्ञान से, तो एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और H N O three nitric अम्ल, इनका तीन संबंध है, एक का जो अनुपात होता है उसको अम्लराज अथवा एक्वारेजिया कहा जाता है, जो क्या करता है, सोना जैसे पदार्थ को भी अपने अंदर गलाने की क्षमता रखता है, अम्लराज अथवा एक्वारेजिया। आगे देखिए, इसमें भी उपग्रहों की संख्या शून्य है। जैसे मैं पहले भी बताया हूं कि बुध और शुक्र के पास एको उपग्रह नहीं है, प्राकृतिक उपग्रह एको भी नहीं है। आगे देखें, बृहस्पति जिसको जुपिटर कहा जाता है, आकार में देखे ही हैं, आकार में सबसे बड़ा और धुरी अथवा परिभ्रमण काल भी सबसे तेज होता है इसका, मतलब अपने अक्ष पर बहुत तेज से घूमता है। कौन? बृहस्पति ग्रह। तो ये सबसे बड़ा ग्रह है आकार में। ये इसका परिक्रमण काल थोड़ा ज़्यादा होता है, माने सूर्य का एक परिक्रमा एक चक्कर लगाने में बारह वर्ष का समय लेता है। जैसे पृथ्वी एक चक्कर लगाती है तो तीन सौ पैंसठ छाछठ दिन में लगाती है ना, दिन में, और एक चक्कर ई लगाता है तो बारह वर्ष का समय लगता है इसको। तो है भी तो पृथ्वी से दूर, काफ़ी दूर है, मंगल है, उसके बाद से बृहस्पति है, ठीक है, उसका क्लास दूर भी तो है। और अपने धुरी पर, अभी मैं पहले भी बताया हूँ कि सबसे फास्ट अपने धुरी पर जो घूमता है वह बृहस्पति है। अपने धुरी पर दस से घंटा में घूम जाता है, अपने धुरी पर दस घंटा में घूम जाता है। अपने वहाँ जो पृथ्वी है और लगभग चौबीस घंटा में घूमती है तो दिन रात होता है।
एक घंटा पैंतालीस मिनट चौवालीस
हाँ, आइए दस घंटा में पूरा 360 घूम जाता है। और बड़ा भी है, आकार में बड़ा भी है बृहस्पति ग्रह जो है। तो धुरी पर, अपने धुरी पर यानी परिभ्रमण काल इसका कितना समय होता है? दस घंटा का। और परिक्रमण काल माने परिक्रमा जो चारों ओर करता है वो बारह घंटा होता है। इसका एक उपग्रह है, हालांकि उपग्रहों की सबसे ज़्यादा संख्या बृहस्पति पर है। अभी अभी जो सर्च हुआ है तो पता चला है कि शनि पर भी सबसे ज़्यादा उपग्रहों की संख्या शनि पे है। जो करंट का क्वेश्चन है आप लोग देख लीजिएगा। लेकिन उपग्रहों की इससे पहले उपग्रहों की सबसे ज़्यादा संख्या जो थी वो बृहस्पति थी, बृहस्पति पर थी। और उसमें भी बृहस्पति पर ज्ञानीमिड, ज्ञानीमिड, ज्ञानीमिड नामक जो इसका उपग्रह है, यानी ज्ञानीमिड नामक किसका उपग्रह है? बृहस्पति का। इसका एक ही ग्रह, ग्रह नहीं है, बहुत सारे ग्रह हैं। तो ज्ञानीमिड नामक जो उपग्रह है वह इसका बृहस्पति का सबसे बड़ा उपग्रह है, यानी सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह किसका है? बृहस्पति का है। क्या नाम है? ज्ञानीमीड है। इसका रंग कैसा है, देखने में कैसे दिखाई देता है? तो पीले रंग का दिखाई देता है। इसके आगे वाले जो ग्रह वाला टॉपिक है, माने इसके आगे जो हम लोग पढ़ेंगे मंगल ग्रह पढ़ेंगे, मंगल ग्रह के बाद शनि, अरुण, वरुण पढ़ेंगे, और इस सबको पढ़ने के बाद डायरेक्ट पृथ्वी पे चलेंगे। पृथ्वी के पूरा संरचना, विश्व, विश्व के बाद तब भारत, पठारी पर्वतीय क्षेत्र, और तब जाके समाप्त होगा। उसके बाद आगे जो भी ये नहीं कि उतना ही समाप्त हो जाएगा, उसके आगे भी होता है, लेकिन वो करंट का चीज़ हो जाता है, मतलब हमेशा चेंजेबल होता है। तो चेंजेबल वाला चीज़ जो है वो अगर आज पढ़ा दिया जाता है तो हो सकता है फिर पाँच साल बाद वो ना रहे, ठीक है। वो चेंजेबल करंट का चीज़ होता है। तो वो सारी चीज़ें आप लोग करंट में देख सकते हैं। तो इतना टॉपिक चलेगा। आप लोगों को ये अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो बिल्कुल सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, ठीक है। एनी क्वेश्चंस अगर हो इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन है या इससे संबंधित जो भी क्यूरीज होते हैं वो हमारे TELEGRAM chhanel जो यही नाम है G S G K educational point, Telegram पे सर्च कीजिएगा कैपिटल लेटर में तो आ जाएगा। उस पर जब सर्च कीजिएगा तो उसमें बहुत सारे पी डी एफ्स पड़े हुए हैं, बहुत सारे, अ, पहले के पॉलिटिकल, पॉलिटिकल क्वेश्चन भी पड़े हुए हैं, उसमें आप देख सकते हैं। और इससे भी रिलेटेड कुछ क्वेश्चन डाल दिए जाएंगे उस पर। तो अगर आपको कुछ क्यूरीज हो अगर तो कमेंट में दे सकते हैं कि क्या इसमें कुछ परेशानियां हैं, उसको बिल्कुल ध्यान दिया जाएगा अगले वीडियो पर, या फिर से उसका सुझाव बिल्कुल TELEGRAM chhanel पर दे दिया जाएगा, तो उसको भी सब्सक्राइब कर लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।